प्रभु यीशु मसीह को महिमा मिले। विश्वास की नींव दो, रोमियो की पत्री, ये आठवां पाठ है, सुसमाचार और कलीसिया। यहाँ तक हमने शुरुआत से लेकर के बहुत कुछ सीखा। ये जो सेशन और इसके आने वाले सेशन जो है, समाप्ति की सेशन है। ये रोमियो की पत्री चौदह, पंद्रह, सोलहवें अध्याय को कवर करता है। इसमें सबसे पहला पॉइंट, कलीसिया में भाईचारे का प्यार जो पाया जाता है चौदहवें अध्याय एक से लेकर के पंद्रहवें अध्याय बारहवें आयत तक। बड़े ध्यान से आपको सीखना है, राइट, क्योंकि हम जो विश्वास की नींव के रूप में जो सीखते हैं, ये हमारा नींव है, विश्वास की नींव है। अगर नींव सही नहीं है तो बाकी बिल्डिंग कोलैप्स हो सकता है। इसलिए हर भाई बहन जो स्टूडेंट्स है, विश्वास का नींव बड़ी मजबूती से डालना जरूरी है। सो ये नींव के लास्ट भाग है। चौदहवें अध्याय उसका एक से लेकर के बारहवें आयत तक अगर आप पढ़ेंगे, उसमें से आपको कुछ प्रश्न मिलेगा। नंबर एक, न्याय और झगड़ा नहीं कर सकते, यानी कि झगड़ा करके सुसमाचार प्रचार नहीं किया जा सकता है। सुसमाचार के प्रचार बिल्कुल परमेश्वर के प्रेम में बने रहते हुए करना है। अगर आप पढ़ेंगे चौदहवें अध्याय एक से बारह तक, पौलुस खास तौर से दो विषय के बारे में बताते हैं जिसमें हमें सतर्क रहना जरूरी है। प्रश्न नंबर एक देखिए, अपने मसीहत की आजादी में पूर्णकालीन मसीहों के बीच दो कौन सी समस्याएँ थी जिस पर वे असहमत थे? कौन सा दो? नंबर एक, कौन सी चीजें खाना चाहिए, कौन सी चीजें चीजें नहीं खाना चाहिए। यहाँ पे मेरे पास बाइबल है, मैं पढ़ता हूँ। जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगति में ले लो, परंतु उसकी शंकाओं पर विवाद करने के लिए नहीं। एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचित है, परंतु जो विश्वास में निर्बल है वह साग पात ही खाता है। सब कुछ खाना और साग पात, यानी कि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन। ये नॉन वेजिटेरियन में भी कई सारे लोग अलग अलग चीजें, कुछ लोग कुछ चीजें खाते नहीं, कुछ चीजें नहीं खाते हैं।
अगर आप पहला तीमुथियुस के पत्री चौथा अध्याय उसके चौथे आयत अगर आप पढ़ेंगे, प्रभु के वचन में लिखा है, परमेश्वर ने जो कुछ भी बनाया सब कुछ अच्छा है, ग्रहण योग्य है। बस इतना है, स्तुति और धन्यवाद के साथ खाना चाहिए, उसी में झगड़ा नहीं होना चाहिए। लेकिन एक बात खास तौर से पौलुस यहाँ पे कहते हैं, सुसमाचार के खातिर, यानी कि किसी को विश्वास में लेकर आने के लिए लग रहा है कि भाई जो है विश्वास में कमजोर है, वो आ, आप जितने चीजें खाते हैं वो सारी चीजें खाने में विश्वास नहीं रखते हैं, तो उनके खातिर आपको कुछ कुर्बानी करना पड़ेगा, कुछ चीजें छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो फिर शांत रहना पड़ेगा। उसी में एक झगड़ा या फिर एक क्या बोलना चाहिए डिस्प्यूट या फिर एक बहस खड़ा नहीं करना चाहिए। देश के विभिन्न हिस्से में देखिए, यहाँ दिल्ली दिल्ली में सब कुछ माइल्ड होता है। माइल्ड मेरे कहने का ये मतलब है हार्ड चीजें नहीं खाते हैं जैसा चीन वाले खाते हैं, राइट। वो सांप को भी खाते हैं, बिच्छू को भी खाते हैं, बिल्ली को भी खाते हैं या कुत्ते को भी खाते हैं, जो भी उनके सामने आता है वो खाते हैं। लेकिन उनके बारे में भी बाइबल में ये कहना है, उनको दोष मत लगाओ। वो विश्वास करते हैं कि वो खाते हैं, राइट। और दूसरी बात, उनको भी ये होना चाहिए जो खाते नहीं है उन पर उनको तुच्छ नहीं समझना चाहिए। ये हमारा अंडरस्टैंडिंग रहे। सुसमाचार के खातिर क्या होना चाहिए, एक दूसरे को सहना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा। जहां पे एडजस्ट करना हो वहां पे एडजस्ट करना है। एक दूसरे पर दोष लगा करके ये छोटा खाता है, वो बड़ा खाता है, ये, ये सुअर खाता है, ये सांप खाता है, ये बोलते ना रहे, समझ ले, क्योंकि लिखा है परमेश्वर सबके लिए अपना प्राण दिया है। आपके खाने पीने का नाम लेकर के किसी को टोकर के खाने कारण ना बने कि वो नरक में जाएं। और दूसरी बात अगर आप पढ़ेंगे तो दूसरी बात ये पौलुस कहते हैं दिन, दिन के बारे में। कोई एक दिन विशेष समझता है, कोई सब दिन बराबर समझता है। विशेष समझता मतलब कुछ लोग संडे आराधना करना, कुछ लोग जो है हर रोज आराधना करना पसंद करते हैं। और इस बीच में एक बड़ा और समस्या है, सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट वाले ये कहते हैं कि शनिवार को ही आराधना करना।
उसके विषय में ना कि बोलते बोलते मैं ये बताना चाहूँगा, कुछ चीजें जो है परमेश्वर के वचन में साफ साफ बताई गई हैं, राइट। इब्रानियों की पत्री चौथा अध्याय में अगर आप पढ़ेंगे, चौथा अध्याय आठ नौ दस अगर आप पढ़ते जाएँगे तो लिखा है, पुराना नियम का सब्बत का दिन यानी कि शनिवार का दिन नया नियम में मसीह में हम जो विश्राम पाते हैं ना कि हमारा उद्धार का तुलना है, इसलिए यही दिन में ही आराधना करना है बोल करके नया नियम के अंदर नियम नहीं है। संडे के दिन यानी कि हफ्ते के पहले दिन चेले इकट्ठे हुए थे, वो तो सही है, लेकिन ये भी सही है कि चेले हर रोज इकट्ठा हुआ करते थे कि रोटी तोड़े और प्रार्थना करें। इसका ये मतलब एक दिन नया नियम के अंदर फिक्स नहीं हुआ है। नेपाल के लोग शनिवार को आराधना करते हैं, गल्फ कंट्रीज के लोग जो हैं शुक्रवार को आराधना करते हैं, हम लोग संडे आराधना करते हैं। इसराइल में जाएँगे तो शुक्रवार, शनिवार, इतवार तीनों दिन आराधना का दिन ठहरता है वहाँ पे। इसलिए कोई इस बात को भी बोल करके झगड़ा करते ना रहें। ओके, दूसरे प्रश्न वचन एक से तीन में मुख्य शिक्षा क्या है? एक से तीन अगर आप पढ़ेंगे, तीसरे आयत पढ़ेंगे, खाने वाले ना खाने वाले को तुच्छ ना जाने और ना खाने वाले खाने वाले को दोष न लगाए ना लगाए, क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहण किया है ना। कि मुख्य शिक्षा यह है, हर व्यक्ति को परमेश्वर ने ग्रहण किया, भारतीयों को भी ग्रहण किया, अमेरिका वालों को भी ग्रहण किया, कोरिया वालों को ग्रहण किया, चाइना वालों को ग्रहण किया, जापान वालों को ग्रहण किया। सब अलग अलग विचारधारा वाले हैं, अलग अलग सोच वाले हैं, किसी के बारे में परमेश्वर पक्षपात नहीं करता है। और तीन से बारहवें आयत, चौदहवें अध्याय तीन से बारहवें आयत में तीसरा प्रश्न, हमें एक दूसरे का न्याय नहीं करने का मुख्य कारण क्या है? क्यों हम एक दूसरे का न्याय नहीं करना है? ये है, हमें न्याय ना करते हुए, हमारी गलती ना देखते हुए, हमारे पापों को अपने लेखा में ना लेते हुए मसीह ने हम सभी के लिए अपना प्राण दिया है। इसलिए अगर मैं आपको दोषी ठहराता हूँ, आपके लिए पहले से मसीह अपना प्राण दे चुके हैं। मैं कौन होता हूँ आपको दोष लगाने के लिए, या फिर और किसी को दोष लगाने के लिए आप कौन होते हैं? क्योंकि मसीह ने उनके लिए अपना प्राण दे दे करके उनसे प्रेम कर चुका है। वो मसीह का प्यारा है।
आप और मैं उनसे, उनको दोष नहीं लगा सकते हैं। देखिए हेडिंग को देखिए, सुसमाचार और कलीसिया। कलीसिया के अंदर कौन से विचारधारा सही रखने से सुसमाचार फैलेगा? हम अपनी स्वार्थता के लिए ये खाना है, वो खाना है, ये दिन सही है, वो दिन सही है, ये सब गलत है। और इसके साथ इतना ध्यान रखिए, अंधविश्वास प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों ने शादी के लिए ये दिन अच्छा है, मंगनी के लिए ये दिन अच्छा है, कुछ बिजनेस शुरू करने के लिए फलाना मुहूर्त अच्छा है, घर का क्या बोलना चाहिए, घर का हाउस वार्मिंग सेरेमनी के लिए नौ बजे से साढ़े दस बजे तक का वो मुहूर्त, ये सब बाइबल पहले से मना कर चुका है। ये सब गैर मसीही या परमेश्वर को जो ना जानते हैं, शैतान की पूजा आराधना करते हैं, उनका तंत्र है। उस बीच में हम जाकर के ना फंसे। राइट, आगे हम बढ़ते हैं। दूसरे के गिरने का कारण नहीं बनना, चौदहवें अध्याय उसका तेरह से तेईस तक। यहाँ पे देखिए प्रश्न चार, इस भाग में पौलुस का मुख्य संदेश क्या है। सिंपल हेडिंग में ही दिया गया है, हमारा खाने पीने के द्वारा, किसी दिन देखने के द्वारा, या फिर कुल मिलाकर के ये बोलो आचरणों के द्वारा और कोई विश्वास में आने से रुक ना जाए, या विश्वास में एक कदम रखे हैं तो वो पीछे हटने के लिए भी कारण ना बने। ये आपको याद रखना है। राइट, पांचवें प्रश्न देखिए, इस भाग का मुख्य वचन रोमियो के पत्री चौदह का सत्रह है। इस सिद्धांत को अपने व्यवहारिक जीवन में कैसा अपना सकते हैं, मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं चौदहवें अध्याय उसका सत्रहवें आयत। यहाँ पे देखिए, क्योंकि परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं, परंतु धर्म और मेल मिलाप और वह आनंद है जो पवित्र आत्मा से होता है। परमेश्वर के राज्य खाने पीने के आनंद से नहीं है, परंतु धर्म और परमेश्वर के भलाई और परमेश्वर के राज्य का और वहां पे मेल मिलाप का है जो पवित्र आत्मा से होता है। सो मुख्य वचन। सो अगर सुसमाचार के खातिर आपको खाना छोड़ना है, कुछ चीजें वो छोड़ दें, कुछ चीजों को अडॉप्ट करना है अडॉप्ट करें, क्योंकि आप और मैं जो भी हम करते हैं सुसमाचार के खातिर हम करते हैं।
प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार फैलने के लिए ही हम करते हैं, राइट। और इसमें तीसरी पार्ट जो है, मदद और दूसरों को खुश करना, यह आता है पंद्रहवें अध्याय उसका एक से लेकर के छह तक। और उसमें प्रश्न छह देखिए, पौलुस अब भी मसीही आजादी और मसीही प्रेम के बारे में कह रहा है। एक और दो वचन में कौन सी तीन जिम्मेदारियां जो एक प्रबल मसीही होकर कमजोर भाइयों और बहनों को के प्रति हैं, तीन जिम्मेदारियां पंद्रहवें अध्याय उसका एक और दो वचन में है। मैं आपके लिए पढ़ करके सुनाता हूं, सुनिए। अतः हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों को निर्बलताओं को सहें। नंबर वन, बलवान होकर निर्बल के निर्बलताओं को सहना चाहिए। और दूसरा, ना कि अपने आप को प्रसन्न करें, अपने आप को प्रसन्न करते ना रहें। फिलिप्पियों के पत्र में पौलुस कह रहे हैं दूसरे अध्याय में, सब कोई सिर्फ अपने हित का नहीं है, दूसरे, दूसरों का हित का भी ख्याल रखें, राइट। दूसरे का हित का ख्याल रखना जरूरी है। यहाँ पे दूसरी बात। और दूसरी आयत में देखिए, हम में से हर एक अपने पड़ोसी को उसकी भलाई के लिए प्रसन्न करें कि उसकी उन्नति हो। यानी कि पड़ोसी का, दूसरे का, हमारे भाई बहन का आत्मिक उन्नति के लिए हम कारण बने। आत्मिक उन्नति मतलब सुसमाचार ग्रहण करने से लेकर प्रभु के लिए पवित्र जीवन व्यतीत करने के बाद तक हम एक दूसरे के लिए आत्मिक उन्नति के लिए कारण बने। और ये तीनों बात जो है पंद्रहवें अध्याय एक से दो आयत में आप देख सकते हैं। प्लीज याद रखिए, सुसमाचार की खातिर हम इस धरती पे अपने लिए जीते नहीं हैं। हम खाते पीते पहनते सब कुछ करते हैं, लेकिन हमारा मकसद, हम जब मसीह के लिए जीते हैं, सुसमाचार के फैलाव के लिए, औरों के आत्मिक उन्नति के लिए जीते हैं। ये तीनों जिम्मेदारियां दी गई हैं। प्रश्न सात देखिए, जहां तक परमेश्वर की बात है, हमारे आज्ञाकारी बनने का परिणाम क्या होगा? हमारे आज्ञाकारी बनने से क्या होगा? सोलहवें आयत को देखिए, सॉरी छठवीं आयत को देखिए, ताकि तुम एक मन और एक स्वर में हमारे प्रभु यीशु मसीह के पिता परमेश्वर की स्तुति करो। एक मन एक स्वर। हिंदी में कहते हैं, अनेकता में एकता और एकता में अनेकता। इंग्लिश में कहते हैं यूनिटी इन डाइवर्सिटी। देखिए अलग अलग भाषा बोलते हैं अलग अलग खाने पीने का आदतें हैं, पहनने का आदतें अलग अलग हैं, सिस्टम अलग है, कल्चर अलग है, ना कि सभ्यता अलग है, संस्कृति अलग है, लेकिन हमारा मालिक एक है, हमारा उद्धार एक तरीके का है। एक ही व्यक्ति ने हमारे लिए लहू बहाया, एक ही व्यक्ति ने अपना प्राण हमारे लिए दिया है और एक ही राज्य का भागीदार हम बनेंगे। चलिए आठवें प्रश्न देखिए कि आपको दूसरों के प्रति और भी धीरज की जरूरत है। वचन तीन से पांच में दो मददगार स्रोत क्या है। धीरज का तीन से पांच तक दो स्रोत दिया गया है। ये देखिए तीसरे तीन से लेकर के पांच, क्योंकि मसीह ने अपने आप को प्रसन्न नहीं किया, पर जैसा लिखा है, मेरे निंदकों को भी निंदा मुझ पर आ पड़ी। जितनी बातें पहले ही लिखी गई हैं वे हमारी शिक्षा के लिए लिखी गई हैं कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र के प्रोत्साहन द्वारा आशा रखें। मसीह, धीरज, पवित्र शास्त्र का प्रोत्साहन, इसको लेकर के क्या करना चाहिए? हम एक दूसरे के आत्मिक उन्नति के लिए काम करना जरूरी है। एक दूसरे के आत्मिक उन्नति के लिए काम करें, परमेश्वर आपके साथ रहेगा। आगे बढ़ते इस भाग में आते ही हम या, दे, क्या देखते हैं? दूसरों को ग्रहण करना। पंद्रहवें अध्याय सात से लेकर के बारह तक दूसरों को ग्रहण करना। दूसरे का मतलब कौन है? आप और आपके परिवार के अलावा बाकी जितने दुनिया में रहते हैं दूसरे हैं। उसमें अलग अलग खाने पीने वाले हो सकते हैं, अलग अलग रंग के हो सकते हैं, अलग तौर तरीके के हो सकते हैं, अलग भाषा बोलने वाले हो सकते हैं, अलग विचारधारा रखने वाले हो सकते हैं। ये सारे जो है हमारे पड़ोसी हैं, हमारा दूसरा है। उनको क्या करना चाहिए? ग्रहण करना चाहिए। कैसे ग्रहण करना चाहिए? अगर आप आगे पढ़ेंगे तो आपको क्लियर मिलेगा, जैसा मसीह ने उन्हें ग्रहण किया है वैसा ग्रहण करना है। मसीह हमें कैसा ग्रहण किया? जब हम पापी ही थे तब मसीह हमारे लिए अपना प्राण दे करके हमसे प्रेम किया है। जैसा हम थे वैसे हमें ग्रहण किया। क्या बोला प्रभु ने? यीशु प्रभु ने आपको बोला है अपने तमाम पापों को दूर करके संत बन के आ जाओ, सफेद कपड़ा पहन करके, मुंडन करके और फलाना फलाना चीजें करके आ जाओ तब ग्रहण करूंगा ना। जैसे आप गए हैं मसीह की उपस्थिति में, मसीह को दिल में विश्वास करते हुए जुबान से अंगीकार किए हैं, आपको ग्रहण किया। आपको अपनी भाषा में आपने प्रार्थना की, ग्रहण किया। मैं अपनी भाषा में प्रभु मसीह से प्रार्थना किया, वैसे उन्होंने ग्रहण किया। हमें खंडन नहीं किया, दोष नहीं लगाया, नरक चले जाओ नहीं बोला है, बड़े प्रेम से ग्रहण करके अपने स्वर्गीय राज्य का वारिस बनाया है। तो ये मापदंड हमें अपनाना जरूरी है। जब हम सामने वाले को देखते हैं, बहुत सारी गलतियाँ दिख सकता है, बहुत सारी ऐसी चीजें दिखेगा जो हम ग्रहण नहीं कर पाते हैं, नीचे आना पड़ेगा हमें, क्योंकि मसीह नीचे उतरा, आपको मालूम है। फिलिप्पियों का पत्र दूसरे अध्याय में देखते हैं, स्वर्ग छोड़ा, मनुष्य के रूप धारण किया, उस मनुष्य के रूप में भी गुलाम के रूप यानी कि दास के रूप धारण किया, जो औरों को पैर धोने वाला है। सो मसीह अगर नीचे उतरा, दूसरे अध्याय पांचवें आयत में लिखा है, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। हमें वो स्वभाव लेकर के अपने भाई बहनों को ग्रहण करना जरूरी है। दसवां प्रश्न देखिए, वचन नौ के कथन को पौलुस कैसे साबित करता है कि मसीह का एक मकसद अन्य जातियों का उद्धार भी था। नौ से बारह तक आप पढ़ सकते हैं। सिंपल तौर, सिंपल तरीके से कहते हैं, मसीह के मन में अन्य जाति थे। फिर भी हम पढ़ते हैं नौ, नवे आयत पंद्रह का नौ देखिए, इसलिए मैं जाति जाति में तेरा धन्यवाद करूँगा और तेरा नाम का भजन गाऊँगा। नौवीं आयत देखिए, और अन्य जातीय भी दया के कारण परमेश्वर की स्तुति करे। राइट, अब आठवें आयत में आ जाएँगे। इसलिए मैं करता हूँ, कहता हूँ कि जो प्रतिज्ञाएँ बाप दादों को दी गई थी उन्हें दृढ़ करने के लिए मसीह परमेश्वर की सच्चाई का प्रमाण देने के लिए खतना किए हुए लोगों का सेवक बना, और अन्य जाति भी दया के कारण यानी कि अनुग्रह कारण परमेश्वर की उपस्थिति में आकर के परमेश्वर का धन्यवाद करे, परमेश्वर के उद्धार को प्राप्त करे। दूसरे पार्ट उसमें देखिए, कलीसी, कलीसिया की कुछ जिम्मेदारियाँ हैं। कलीसिया का कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, यानी कि हम लोगों का जिम्मेदारियाँ हैं। मसीह होने के नाते, सुसमाचार के फैलाव के लिए, कलीसिया के सदस्य होने के नाते और एक व्यक्ति को विश्वास में ले आने के लिए हमारे लिए यानी कि कलीसिया के लिए कुछ जिम्मेदारियाँ हैं जो पंद्रहवें अध्याय तेरह से लेकर के तैंतीसवें आयत तक आप देख सकते हैं। राइट, प्रशिक्षण और आत्मिकता। प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग, औरों को जीतने के लिए, सुसमाचार को बड़े इफेक्टिव तरीके से सुनाने के लिए, समझाने के लिए हमें कुछ चीजें ध्यान में रखना जरूरी है। ग्यारहवां प्रश्न, पौलुस किस बात से रोम की कलीसिया के प्रति कायल हो जाता है? चौदहवें आयत हम पढ़ेंगे, चौदहवें आयत हम पढ़ेंगे। और मेरे भाइयों, स्वयं तुम्हारे विषय में निश्चय जानता हूं कि तुम भी आप ही भलाई से भरे और ईश्वरीय ज्ञान से भरपूर हो और एक दूसरे को छित सकते हो। मतलब तुम भी जैसा मैंने मसीह के लिए काम किया है, मसीह के काम के लिए अपने आप को सौंपा है, और तुम्हारे अंदर भी एक काबिलियत परमेश्वर ने रखा है। इस बात में मैं पक्का हूं, राइट? इस बात में पक्का हूं। आजकल भी कुछ लोग यही समझते हैं ये सुसमाचार की सेवकाई सिर्फ बुलाहट पाए हुए लोग कर, कर सकते हैं। बुलाहट के मतलब वो समझते हैं कि उसके लिए विशेष बुलाहट। दूसरा तीमुथि पहला अध्याय नौवीं आयत में लिखा है, हम जिस दिन उद्धार पाते हैं उस दिन उस उद्धार के साथ परमेश्वर ने हमें एक पवित्र बुलाहट से बुलाया है। इसलिए हमारी जिम्मेदारी है कलीसिया के सदस्य, कलीसिया का अंग होने के नाते औरों तक सुसमाचार ले जाने का जिम्मेदारी हमारे अंदर है। प्रश्न बारह, दो ऐसी क्या सुअवसर है जिससे लोगों को आत्मिकता में बढ़ने के लिए मिलता है? तेरह से पंद्रह, दो अवसर है, दो चांस है। तेरह से पंद्रह तक अगर आप पढ़ेंगे, परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांति से परिपूर्ण करें कि पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए। राइट, पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से। और मेरे भाइयों, स्वयं तुम्हारे विषय में निश्चय जानता हूं कि तुम भी आप ही भलाई से और भरे ईश्वरीय ज्ञान से भरपूर हो और एक दूसरे को चिता सकते हो। पवित्र आत्मा और ईश्वरीय ज्ञान, ये दोनों चीजें परमेश्वर हमारे अंदर देता है कि हम उसे लेकर के परमेश्वर के लिए काम करें, परमेश्वर का सुसमाचार सुनाते रहें। राइट, परमेश्वर आपके साथ रहें। आगे हम लोग बढ़ते हैं। इसमें दूसरा पार्ट है विश्व सुसमाचार प्रचार। यहाँ पे पौलुस अपने आप को पहले रखते हैं। देखिए प्रश्न तेरह, पौलुस ने इस भाग में अपने आप को क्या कहा है? सोलहवें आयत में देखेंगे, वो अपने आग्रह को, इच्छा को प्रकट करते हैं कि मैं, सोलहवें आयत देखिए, मैं अन्य जातियों के लिए मसीह यीशु का सेवक होकर परमेश्वर की सुसमाचार की सेवा याजक के समान करूं।
अन्य जातियों के लिए, यानी कि वो यहूदी हैं। यहूदियों के बीच में प्रचार करने से उनको काफी है, लेकिन वो अपने आप को ये समझ रहे हैं कि परमेश्वर ने मुझे नियुक्त किया है, ये क्योंकि महान आदेश में प्रभु यीशु मसीह ने बोला सारे विश्व में जाने के लिए, विश्व के कोने कोने में जाने के लिए। सो पौलुस अपने आप को उस जगह में पाते हैं। प्रश्न चौदह देखिए, पौलुस ने अन्य जातियों की किस प्रकार की सेवा किया, उन्हें आ, उसने उन्हें क्या दिया। सत्रह से उन्नीस तक आप देखते हैं पौलुस अपनी जो सेवकाई किया है उसे हमारे सामने आदर्श के रूप में रखते हैं। हम पढ़ सकते हैं उसको, आ, उसका सत्रह से उन्नीस देखिए। इसलिए उन बातों के विषय में जो परमेश्वर से संबंध रखता है मैं मसीह यीशु में बड़ाई कर सकता हूँ, क्योंकि उन बातों को छोड़ मुझे और किसी बात किसी बात के विषय में कहने का साहस नहीं जो मसीह ने अन्य जातियों की अधीनता के लिए वचन और कर्म और चिन्हों और अद्भुत कामों की सामर्थ्य से और पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से मेरे द्वारा किए हैं। यहाँ तक कि मैं यरूशलेम से लेकर चारों ओर इलुरिकम तक मसीह के सुसमाचार का पूरा पूरा प्रचार किया। भाइयों बहनों, हमारे लिए जब पौलुस कहते हैं अपने जीवन के आदर्श हमारे सामने रखते हैं और किसी के आदर्श नहीं है। हम भी आदर्श बने, हम अपने जगह में सिमट ना जाए औरों तक जाए। बीस से इक्कीसवें वचन में आप देखते हैं, पंद्रहवां प्रश्न में पौलुस को व्यक्तिगत सेवकाई नीति के कथन से आज से कलीसिया की जिम्मेदारी को बताएँ। पौलुस के पर्सनल लाइफ से कौन सी नीति आप सीख सकते हैं और कौन सी नीति आज की कलीसिया का सदस्य लेना चाहिए। बीस और इक्कीसवें आयत में आप देख सकते हैं। बीस और इक्कीस में देखिए इस प्रकार लिखिए, मेरे मन की उमंग यह है कि जहां जहां मसीह का नाम नहीं लिया गया वहां सुसमाचार सुनाऊं, ऐसा ना हो कि दूसरे की नींव पर घर बनाऊं। सबसे पहले और किसी चर्च को डिस्टर्ब ना करें और विश्वासी को डिस्टर्ब ना करें। जहां मसीह का नाम नहीं सुना है वहां सुनाएं और किसी के नींव पर हम रद्दा ना रखें। यह पौलुस का मॉडल है, हमारे लिए भी वही बताते हैं। इक्कीसवें आयत, परंतु जैसा लिखा है वैसा ही हो, जिस जिन्हें उनका सुसमाचार नहीं पहुंचा वे ही देखेंगे और जिन्होंने सुन, नहीं सुना वे ही सुनेंगे, समझेंगे। मतलब जो नहीं सुना है, नहीं समझा है, यीशु मसीह के बारे में सुना नहीं है, कलीसिया का सदस्य होने के नाते हमें करना जरूरी है। इस भाग में ये तीसरा जो है भेंट है, बाईस से उन्नीस तक।
प्रश्न 16, इस भाग में तीन तरह के भेंटों को ढूंढे, 22 से लेकर के 19 तक। ये आपके लिए होमवर्क है, बस इतना है। होमवर्क बोलने से 22वें वचन से लेकर के 19वें वचन तक आपको पढ़ना है। तीन तरह का भेंट वहां पे बताया गया, बस बस इतना है। बस एक छोटा सा परिच्छेद है, आपको पढ़ना है। तीन तरह के भेंट वहां पे बताया गया है, फाइंड आउट करें, क्योंकि हम परमेश्वर के संतान हैं, परमेश्वर के वचन का। अगर आपको एक भाषा में समझ में नहीं आता है, अलग-अलग भाषा में आप पढ़ सकते हैं। एक बार समझ में नहीं आता है, दो चार बार पढ़ने के बाद एकदम आपको एकदम पॉइंट्स दिखाई देगा, राइट। और लास्ट देखिए, वचन पंद्रह का सत्ताईस में पौलुस को, पौलुस के शब्द को देखे, जिस प्रकार से पौलुस दर्शाता है एक स्थानीय कलीसिया का उसके पासवान के प्रति जिम्मेदारियों को अपने ही शब्दों में वर्णन करे। ये अपने ही शब्दों में वर्णन करना है ना कि पंद्रह का सत्ताईस में एक पासवान, एक चर्च का लीडर, एक चर्च का जिम्मेदार, जिम्मेदार व्यक्ति होने के नाते उनका क्या-क्या जिम्मेदारियां हैं। सत्ताईस में एक ही वचन है, उसमें आप देख सकते हैं, सिर्फ एक वचन आप पढ़े, जिम्मेदारियों को आप समझ सकते हैं, राइट। जस्ट उदाहरण, जस्ट एक बार हम लोग पढ़े, उन्हें अच्छा तो लगा, परंतु वे उनके कर्जदार भी हैं, क्योंकि यदि अन्य जातीय उनकी आत्मिक बातों पर भागी हुए हैं तो उन्हें भी उचित है कि शारीरिक बातों में उनकी सेवा करें। पासवान के लिए भी कुछ सेवा यहीं पे बताई गई है, राइट। दस बार ये वचन को आपको पढ़ना है और आपको समझना, दस बार, कम से कम दस बार इस वचन को पढ़ना है और आपको समझना है। परमेश्वर आपको आशीषित करे।